हेलो एवरीवन, कैसे हो आप लोग? आई होप आप लोग बहुत अच्छे हो। और अभी हम मिले हैं हमारा law का नेक्स्ट केस law पढ़ने के लिए। कंपनी law के case laws हम लोग साथ में पढ़ रहे हैं। फाउंडेशन कंपनी law के कुछ case laws हमारे पढ़ के हो चुके हैं। अब मैं आई हूँ आपके लिए एक नया केस law लेके, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट और स्टोरी वाइज भी जो काफी इंटरेस्टिंग है। बहुत सारे स्टूडेंट्स ने शायद ये केस law कभी भी नहीं पढ़ा होगा या पता नहीं बस नाम पढ़ा होगा, बट एक्चुअल में कभी जानने की कोशिश नहीं की होगी कि एग्जैक्टली उसमें है क्या। तो चलो पढ़ना स्टार्ट करते हैं। मैम कौन सा केस law है ये? तो देखो एक बार, वन सेकेंड। केस law का जो नाम है, और जैसे मैंने आपको बताया था कि हमारा जो पढ़ने का तरीका होगा वो हम डायग्राम फॉर्म से पढ़ेंगे, तो आपको भी ये चीज याद रखनी है। और आपको भी हमेशा जब भी आप मेरे साथ केस law पढ़ोगे तो साथ साथ में आपको डायग्राम बनाना है, ताकि जब भी आप उसको वापस रिवाइज करोगे तो पूरी स्टोरी आपको तुरंत याद हो जाएगी, है ना। तो मैम कौन सा केस law है ये? तो केस law का नाम है merchandise transport limited versus British Transport Commission. Okay, तो केस law का नाम है merchandise transport limited versus British transport company. क्या होता है इस केस में? तो स्टार्ट करते हैं हमारी स्टोरी, हमारी कहानी। तो हमारे पास एक कंपनी है, इस कंपनी का नाम क्या है? ये कंपनी का नाम है merchandise transport limited. मैम क्या करती है ये कंपनी? तो इस कंपनी का एक बिजनेस है और उस बिजनेस के लिए उनको कोई व्हीकल का लाइसेंस चाहिए। आ, किसी कभी कुछ चीजों के लिए किसी कंपनी का अप्रूवल लेना पड़ता है, किसी एजेंसी का अप्रूवल लेना पड़ता है। वैसे ही एक व्हीकल का लाइसेंस होता है जो इस कंपनी को चाहिए, और लाइसेंस देने का जो काम है वो करता है BTC. Now what is this BTC? So BTC is this British transport commission. ये वो लाइसेंस देने का काम करती है। इस कंपनी ने उस लाइसेंस के लिए अप्लाई किया, कंपनी ने ये लाइसेंस जो चाहिए था उसके लिए अप्लाई किया, बट कुछ रीजन के वजह से, हम क्या रीजन एग्जैक्टली क्या हुआ उसमें नहीं जाएंगे, प्रिंसिपल पे ध्यान देंगे। तो कुछ रीजन के वजह से वो जो लाइसेंस था वो कंपनी का रिजेक्ट हो गया। एक्चुअल में अगर मैं रीजन बता दूं तो ये जो बीटीसी है ना, बीटीसी ने एक स्कीम लाई थी और उस स्कीम में ऐसा था कि काफी ज्यादा जो स्मॉल कंपनीज है जो अभी अभी बनी है, जिनका ज्यादा वॉल्यूम नहीं है, उन कंपनीज को प्रमोट करने के लिए, बढ़ावा देने के लिए बीटीसी ने डिसाइड किया था कि ऐसे स्मॉल कंपनीज को वो लाइसेंस देंगे।
जो कंपनीज ऑलरेडी एस्टेब्लिश है उनको लाइसेंस नहीं देंगे। So that was one of the reason. तो इस कंपनी का लाइसेंस रिजेक्ट हो गया। अभी इस कंपनी ने क्या किया, merchandise transport limited ने सोचा हमें लाइसेंस तो चाहिए, अभी कुछ भी करके लाइसेंस चाहिए तो क्या किया जाए। तो उन्होंने इस एक कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया, एक कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया जिस कंपनी का ऑलमोस्ट सारा कंट्रोल ये merchandise transport limited के पास था। शेयर्स, मैक्सिमम शेयर्स भी होल्ड कौन कर रहा था, तो merchandise transport limited होल्ड कर रहा था। मतलब ये कंपनी इस कंपनी की क्या बन गई, सब्सिडियरी कंपनी बन, बन गई है। सो नो, बिकॉज मैक्सिमम जो शेयर्स है उस कंपनी के किसके पास थे, merchandise transport limited, maximum control भी उसके पास था। तो ये कंपनी सब्सिडियरी कंपनी बन गई। और जस्ट बिकॉज ये कंपनी अभी छोटी है, अभी अभी बनी है, ये सब्सिडियरी कंपनी ने बीटीसी को लाइसेंस के लिए अप्लाई किया। तो बीटीसी को अप्लाई करने के बाद उन्होंने सोचा कि अब बीटीसी शायद ये लाइसेंस दे दे, बिकॉज उनके हिसाब से ये स्मॉल कंपनी है, अभी भी कंपनी, अ, अभी जस्ट, अ, इनकॉर्पोरेट हुई है, तो अभी भी ग्रोइंग फेज में है। बट यहाँ पे क्या हुआ, बीटीसी ये लाइसेंस देने ही वाली थी, तब बीटीसी ने चीज नोटिस की, बीटीसी ने अपना रिसर्च किया और बीटीसी के ध्यान में आ गया कि ये जो सब्सिडियरी कंपनी है, ये जो कंपनी है, इसका मैक्सिमम शेयर होल्डिंग तो merchandise transport limited के पास है, उसके बाद उसका मैक्सिमम कंट्रोल भी merchandise transport limited के पास है। तो ऐसे वक्त इस कंपनी ने ये जो दूसरी कंपनी को इनकॉर्पोरेट किया वो बस इसी रीजन से किया कि उन्हें लाइसेंस मिला, लाइसेंस मिल जाए। मतलब इस कंपनी का कोई भी अपना बिजनेस नहीं था, इस नए कंपनी में कोई भी ट्रांजैक्शंस नहीं हो रहे थे, सोल पर्पस बस यही था कि बीटीसी से, British Transport कंपनी से वो लाइसेंस उन्हें मिल जाए। तो ऑब्वियसली यहाँ पे कोर्ट ने क्या डिसीजन दिया, कोर्ट ने डिसीजन दिया कि ऐसे पर्पस के लिए, बेसिकली ऐसे इलीगल पर्पस के लिए आप ऐसे कंपनी इनकॉर्पोरेट नहीं कर सकते हो। ये जो सेपरेट लीगल एंटिटी का प्रिंसिपल है उसका गलत इस्तेमाल नहीं कर सकते हो। और ऐसे केस में क्या हो जाएगा, ये जो पर्दा है, सो बेसिकली ये जो कॉर्पोरेट will है, corporate will is again separate legal personality. ये जो सेपरेट लीगल पर्सनैलिटी माना गया आपकी सब्सिडियरी कंपनी को और आपको, वो बीच का पर्दा हम उठा देंगे और उठाने के बाद माना जाएगा कि आपकी सब्सिडियरी कंपनी ये आपका ही एक हिस्सा है। भले वो कंपनी अलग थी, सब्सिडियरी कंपनी अलग थी, भले उस कंपनी का लीगल एग्जिस्टेंस था, बिकॉज कंपनी एक सेपरेट लीगल एंटिटी होती है, but just because purpose illegal था, उस कंपनी का अपना कोई बिजनेस नहीं था, तो ऐसे वक्त हम ये कॉर्पोरेट विल को उठा लेंगे। And corporate will is what, separate legal entity. So that was the case of lifting of corporate veil. काफी ज्यादा अच्छा केस, काफी इंटरेस्टिंग केस और बहुत इजी। तो जो डायग्राम मैंने अभी बनाया वो आप बनाना। यहाँ पे शायद से आप एक व्हीकल भी बना लो।
ठीक है, तो आपको ध्यान में आ जाएगा, आप मुझसे बेहतर बना लोगे। कहीं तो लाइसेंस भी लिख दो, तो जब भी आप रिवाइज करोगे तो आपको जल्दी से ये केस समझ में आ जाएगा, आपको थियोरी पढ़ते नहीं बैठना पड़ेगा। कभी भी ध्यान में रखो, रिविजन नोट्स आपके बहुत अच्छे होने चाहिए, बिकॉज अभी जितनी पढ़ाई कर रहे हो उससे भी ज़्यादा आपके जो मार्क्स है वो डिपेंड करेंगे कि आप वन डे बिफोर कितना पढ़ाई कवर करते हो, कितनी ज़्यादा अच्छे से तब आपकी पढ़ाई हो जाती है। So please note this and thank you so much. I will meet you again with some new case. जो कंपनी law के बचे हुए केस हैं वो हम पढ़ेंगे। Bye, take care.